नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का sk smart classes में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में पढ़ने वाले भूकंप और ज्वालामुखी, तो वीडियो को अंत तक देखिए, लेक्चर आपको बहुत ही मजा आने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और यहाँ पे हम सबसे आसानी तरीके से सीखेंगे चित्रों के माध्यम से सक्रिय ज्वालामुखी, सुषुप्त ज्वालामुखी, मृत ज्वालामुखी, इन सारे चीज़ों के बारे में हम समझेंगे। तो प्लीज़ दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों यहाँ पर हम अगर आप अध्यापक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आप प्लीज़ हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम भूकंप की बात करते हैं, ठीक है। तो सबको पता है कि भूकंप को earthquake कहते हैं, इंग्लिश में इसका मतलब होता है earthquake. यहाँ पे अभी तक क्या होता था सर, हम ये पता होता था हमें कि पृथ्वी पर जो किसी भी प्रकार की जो हलचल होती है उसी को हम भूकंप कहते हैं। लेकिन सर ये नहीं बताया जाता कि जो हलचल होती है वो क्यों होती है, ये आपको नहीं बताया जाता। तो इसी चीज़ों को मैं आपको बहुत ही अच्छे समझाने वाला हूँ। चलिए आपको समझाते हैं कि ये हलचल आती कैसे है, क्यों होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए, ये आपको जो दिख रहा है, मान लीजिए ये आपकी अर्थ है, ये मान लीजिए अर्थ का सरफेस यानी पृथ्वी का सरफेस है जिस पे हम लोग रहते हैं, ठीक है। अब मैंने मैंने आपको इससे पहले वाले लेक्चर में क्या बताया था कि सर पृथ्वी मुख्यतः तीन परतों से बनी, यानी पृथ्वी का जो विभाजन किया है, पृथ्वी के आंतरिक भागों को तीन परतों में बांटा गया है, जिसको हम क्रस्ट मेंटल कोर कहते हैं। तो मान लीजिए पृथ्वी की निम्नलिखित परतें हो गई, एक दो तीन, ठीक है, तीन परतें हो गई। ये पृथ्वी की ऊपरी सतह है, क्या है सर, ये पृथ्वी की ऊपरी सतह है जिस पर हम लोग रहते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, मैंने आपको एक चीज़ बताया था सर कि जैसे जैसे आप पृथ्वी के नीचे जाएंगे, यानी जैसे जैसे आप पृथ्वी से, यानी मान लीजिए ये आपकी सरफेस है, ये आपका सरफेस है, ये सरफेस है जिस पे हम रहते हैं, तो इस सरफेस से जैसे जैसे हम पृथ्वी के केंद्र की ओर जाएंगे, यहाँ पे पृथ्वी का केंद्र है, यहाँ पे पृथ्वी का केंद्र मान लीजिए, तो जैसे जैसे यहाँ पे केंद्र जाएंगे वैसे दोस्तों उसकी टेम्परेचर में अत्यधिक वृद्धि होती है। टेम्परेचर में अत्यधिक वृद्धि का मतलब तापमान बढ़ता है, और सर तापमान बढ़ने का मतलब गर्मी ज़्यादा बढ़ती है। तो जैसे जैसे अंदर जाएंगे तापमान बढ़ेगा, और आपको पता होगा ना कि कोई जब कोई भी चीज़ तापमान बढ़ता है तो यहाँ पे ठोस, जो ठोस चट्टानें पाई जाती हैं ढेर सारी, तो ये चट्टानें क्या होती है, द्रव में बदलती हैं। तो यहाँ देखिए ताप है, आप देख सकते हैं यहाँ पे टेम्परेचर है, टेम्परेचर से क्या होता है, ठोस जो है द्रव में बदल रहा है, और जब ठोस जो है द्रव में बदलेगा तो क्या होगा सर, जब ये ठोस द्रव में बदलेगा तो जाहिर सी बात है जब कोई चीज़ ठोस से द्रव में बदलेगी तो हमेशा याद रखिएगा वहाँ पे तरंग की उत्पत्ति होती है। क्या होती है, वेव, वेव मीन्स है ना वेव्स, तो तरंग की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पे क्या होगा, तरंग की उत्पत्ति होगी, तरंग है ना, तरंग की उत्पत्ति होगी। अब देखिए जब तरंग की उत्पत्ति होती है सर तो क्या होता है, तरंग की उत्पत्ति होने से दोस्तों वहां पे हमेशा याद रखिएगा कि कंपन होता है, फ्रीक्वेंसी उत्पन्न होती है, कंपन, कंपन मतलब क्या, कोई चीज़ जब हिलती उलती है तो यानी कंपन, कंपन होगा। तो चूंकि जब कंपन होगा तो ये तरंग जो है, जो कंप, तरंग से जो कंपन हो रहा है, ये यहाँ के आ, मतलब इन भागों को, पृथ्वी के निचले वाले परत को ये क्या करती है, हिला डुला नहीं पाती, यानी यहाँ पे कंपन कंपन तो उत्पन्न करेगी लेकिन यहाँ पे इसकी वजह से कोई भी हलचल नहीं होगा, यानी पृथ्वी के निचले वाले भाग में कोई हलचल नहीं होगा।
क्यों नहीं होता सर? इसलिए नहीं होता है क्योंकि ऊपर वाली जो निम्नलिखित चट्टान है, ये जो ऊपर वाली चट्टान है ना, ये सारी चट्टानें क्या करती हैं, नीचे वाली चट्टानों को दबाए रखती हैं। नीचे वाली चट्टानों को क्या करती हैं, दबाए रखती हैं। आप बताइए अगर आपके ऊपर 20 आदमी आपके ऊपर लदे हों तो बताइए क्या आप हिल डुल पाएंगे? मतलब अगर अगर आपके ऊपर अगर देखा जाए 10 से 15 आदमी को ऐसे मतलब आ, एक तरफ से अगर घेर दिया जाए या फिर बिल्कुल सटा के, तो क्या आप हिल डुल पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे भी हो रही है कि यहाँ पे नीचे वाले परतों में कोई भी हलचल नहीं होगा। तो क्या होता है सर, जब कोई हलचल नीचे नहीं होगा तो ये तरंगे क्या करती हैं, ये तरंगे धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएंगी। धीरे धीरे कहाँ जाएंगी, पृथ्वी के सरफेस की ओर जाती हैं, ऐसे पृथ्वी के सरफेस के ऊपर ऐसे जाएंगी। और जब ये पृथ्वी की सरफेस के ऊपर जाएंगी तो यहाँ पे चूंकि डेंसिटी कम होती है तो यहाँ की परतें क्या होंगी, यहाँ की जो मतलब प्लेटें होंगी, ऊपर धरातल की जो प्लेटें होंगी, ये दोनों धरातल की प्लेटें क्या होती हैं, ये विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में ये क्या करती हैं, खिसकती हैं। और जब ये विपरीत दिशा में खिसकती हैं तो दोस्तों क्या होता है, इसमें कंपन होता है और उसी कंपन को हम नाम देते हैं भूकंप। क्या नाम देते हैं, भूकंप। यानी जो पृथ्वी की ऊपरी सतह की जो प्लेटें होती हैं वो एक दूसरे से विपरीत दिशा में क्या होती हैं, विस्थापित होती हैं, जिससे भूकंप की उत्पत्ति होती है, यानी यहाँ पे भूकंप आता है। ठीक है, तो ये था दोस्तों भूकंप आने की स्थिति होती कैसे, क्यों ऐसा होता है, ये मैंने आपको बताया। अब एक चीज़ मैं आपको एक पॉइंट और बता देता हूँ दोस्तों, इस चीज़ को याद रखिएगा। देखिए सबसे पहले भूकंप कहाँ पे उत्पत्ति हो रही थी, सबसे पहले भूकंप यानी कंपन कहाँ उत्पन्न हो रहा था, आप मुझे बताइए। अगर हमने देखा जो तरंगे जो थी, तरंगे तरंगे सबसे पहले कहाँ पे उत्पन्न हो रही थी, केंद्र में। यहाँ पे तरंगे सबसे पहले, तरंगों की उत्पत्ति कहाँ हो रही थी, केंद्र में। तो दोस्तों जहाँ पे तरंग सबसे पहले है ना, ऐसे समझिए कि तरंगे जो हैं क्या होती हैं, जहाँ पे जहाँ पे तरंगे सबसे पहले होती हैं उसको हम अवकेंद्र कहते हैं। क्या कहते हैं, यानी अभिकेंद्र कहते हैं, यानी हाइपोसेंटर। क्या कहते हैं सर, हाइपोसेंटर। तो तरंगे जो हैं सबसे पहले जहाँ पे उत्पन्न होती हैं उसको हम हाइपोसेंटर कहते हैं। तो बताइए हाइपोसेंटर पे क्या होती थी, तरंगे यहाँ पे सबसे पहले उत्पन्न उत्पन्न हो रही थी। जहाँ पे तरंग सबसे पहले उत्पत्ति होती है वहाँ पे उसको हम हाइपोसेंटर यानी अधिकेंद्र कहते हैं। और, और तरंगे जहां पर सबसे पहले पहुंचती हैं तो कहां पे पहुंचती हैं, पृथ्वी की सतह पर, यहां पे है ना। तरंगे जो हैं सबसे पहले जहां पे पहुंचेंगी उसको हम एपिक सेंटर कहते हैं, यानी अवकेंद्र कहते हैं। क्या कहते हैं, अवकेंद्र। तो ये महत्वपूर्ण चीजें हैं, इसको याद रख लीजिएगा दोस्तों कि जहां पे तरंग की उत्पत्ति सबसे पहले होती है उसको हम अभिकेंद्र यानी हाइपोसेंटर कहते हैं, और जहां पे तरंगे सबसे पहले पहुंचती हैं उसको हम एपिक सेंटर यानी अवकेंद्र कहते हैं। ठीक है, चलिए ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया। ठीक है, आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे मुझे क्या समझ में आया, हमें ये समझ में आया कि पृथ्वी के आंतरिक भागों में, क्या समझ में आया सर, कि पृथ्वी के आंतरिक भागों में, पृथ्वी के आंतरिक भागों में उत्पन्न तरंगों के कारण भूकंप आता है। तो भूकंप कैसे आता है, पृथ्वी के आंतरिक भागों में उत्पन्न तरंगों के कारण भूकंप आता है। यही मैं मुझे आपको बताना था, जो चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। चलिए सर थोड़ा अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए आगे हम बात करेंगे भूकंपी तरंगों के बारे में। सर किसके बारे में बात करेंगे? भूकंपी तरंगों के बारे में बात करते हैं। तो हमेशा याद रखिएगा जो तरंगे भूकंपी तरंगे होती हैं दोस्तों, ये तीन प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं सर? तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक होता है प्राथमिक तरंग, जिसको हम अब देखिए प्राथमिक का इंग्लिश होता है प्राइमरी वेव्स। प्राथमिक का मतलब प्राइमरी, और प्राइमरी का जब पहला लेटर पकड़ेंगे पी, तो इसको पी वेव्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? P waves. तो प्राथमिक तरंग को हम पी वेव्स भी कहते हैं। द्वितीयक तरंग दूसरा होता है। अब देखिए द्वितीयक तरंग, द्वितीयक की इंग्लिश होती है सेकेंडरी, और सेकेंडरी का पहला लेटर पकड़ेंगे एस, इसलिए द्वितीयक तरंग को एस वेव्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? S waves. बात फिर आती है तृतीय तरंग, और दोस्तों तृतीयक तरंग को हम सतही तरंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सतही तरंग, और इसीलिए इसको एल वेव्स भी कहा जाता है। क्या कहता है? L waves. तो तृतीयक तरंग को एल वेव्स कहा जाता है, द्वितीय तरंग को एस वेव्स और प्राथमिक तरंग को पी वेव्स। सबसे पहले यहाँ पे देखिए हम प्राथमिक तरंग की बात करते हैं। किसकी बात करेंगे सर? प्राथमिक तरंग की, ठीक है। अब देखिए जब प्राथमिक तरंग होता क्या है सर, इसको समझ लेते हैं। देखिए तो यहां पे मैंने आपको क्या बताया था कि अधिकेंद्र पर, देखिए प्राथमिक तरंग वही होता है पी वेव्स, यानी अधिकेंद्र पर जो तरंग सबसे पहले उत्पन्न होता है, अधिकेंद्र पर जो तरंग सबसे पहले उत्पन्न होता है वही तो होता है हमारा पी वेव्स। हमने आपको क्या बताया था? हमने आपको यही तो बताया था ना कि जैसे पृथ्वी की तीन सतह थी, ये मान लीजिए पृथ्वी की सतह है, तो पृथ्वी के यानी केंद्र वाले भाग में यहाँ पे तरंगे सबसे पहले उत्पन्न होती थी ना, इसी केंद्र वाले भाग में तरंगे सबसे पहले उत्पन्न होती थी, इसीलिए इसको यानी अधिकेंद्र कहा जाता था। यानी जहाँ पे तरंगे सबसे पहले उत्पन्न होती थी उसको अधिकेंद्र कहा जाता था, और इसी अधिकेंद्र पर जो तरंगे सबसे पहले उत्पन्न हो रही है इसी को हम प्राथमिक तरंग कहते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए इसकी तीव्रता सबसे कम होती है, जिससे इनके द्वारा कंपन नहीं होता। मैंने बताया था ना, क्योंकि क्यों नहीं होता, क्योंकि यहाँ की जो चट्टानें होती हैं उनके ऊपर बड़ा भार होता है, ऊपर वाली चट्टानों के माध्यम से बड़ा दबाव होता है, जिससे ये हिलडुल नहीं पाती हैं। तो प्राथमिक तरंगों के द्वारा, प्राथमिक तरंगों की जो आ, आ, क्या होती है, जो मतलब उनकी जो क्षमता होती है वो सबसे कम होती है, इनकी तीव्रता सबसे कम होती है, जिससे इनके द्वारा कंपन नहीं होता। इनके द्वारा दोस्तों नाम मात्र की भूकंप होती है, यानी इनसे कोई जान माल का नुकसान नहीं होता, कोई जान माल का नुकसान नहीं होता। ये होता है आपका प्राथमिक तरंगे। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया। चलिए हम सेकेंडरी तरंग की बात करते हैं, यानी द्वितीयक तरंग की, ठीक है। अब हम बात करते हैं द्वितीयक तरंग की। तो सर द्वितीयक तरंग होता क्या है? तो देखिए इनमें बहुत ज़्यादा आपको याद नहीं रखना, बस द्वितीय तरंग का मतलब एस वेव्स होता है, और एस वेव्स में आपको इतना याद रखना है कि जो एस वेव्स होता है ना सर, एस वेव्स क्या होता है, इनकी तीव्रता जो होती है पी से अधिक होती है। तो इतना ही आपको याद रखना है कि द्वितीय जो तरंग यानी एस वेव्स जो होता है, इनकी तीव्रता, इनकी तीव्रता सर क्या होती है, पी से अधिक होती है, यानी प्राइमरी तरंग से अधिक होती है, इनसे थोड़ा बहुत कंपन होता है, ठीक है। मेन महत्वपूर्ण है आपका तृतीयक तरंग यानी एल वेव्स की, तो इसके बारे में हम समझ लेते हैं, ठीक है।
चलिए तृतीयक तरंग की बात करेंगे तो यहाँ पे इनको देखिए क्या होता है, इन्हें सतही तरंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं सर? सतही तरंग कहते हैं। और सतही तरंग कहते हैं तो इनको एल वेव्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एल वेव्स, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। और देखिए ये तरंगें उत्पन्न कहाँ होती हैं, कैसे होती हैं, तो देखिए पी और एस तरंगे, क्या कह रहा है, पी और एस तरंगे जहाँ आपस में मिलते हैं वहाँ सतही तरंग उत्पन्न होता है। तो सतही तरंग का मतलब ये जो आपकी तृतीयक तरंग है ये पी और एस यानी प्राथमिक तरंग और द्वितीयक तरंग को मिला के ये जहां आपस में मिलते हैं वहां सतही तरंग उत्पन्न होता है, यानी दोनों जहां पे मिलते हैं वहां एक प्रकार की तरंग और उत्पन्न होती है जिन्हें हम सतही तरंग कहते हैं। दोस्तों इनमें कंपन तो बहुत अधिक होता है, ध्यान समझिएगा, इनसे कंपन अधिक होता है जिससे अधिक विनाशकारी होता है। ये दोस्तों कौन सा सबसे अधिक विनाशकारी कौन सी तरंगें होती हैं? तृतीयक तरंगें होती हैं। और इनसे भूकंप, इनके द्वारा भूकंप जो आता है वो बहुत ही विनाशकारी होता है। यानी अभी तक आपने देखा जो आपके जितने भी भूकंप आए, जो मतलब 2015 में जो आपके भूकंप आया था यहाँ पे उत्तराखंड में, सॉरी उत्तराखंड की बात कर रहा हूँ, नेपाल में, है ना, नेपाल के काठमांडू में जो भूकंप आया था तो उनसे देखा होगा कि वो जो नुकसान हुआ काफ़ी, वो दोस्तों इसी तृतीयक तरंग की वजह से, यानी यही तरंग के, के कारण भूकंप आया था, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण ये याद रखना है कि तृतीयक तरंग जिनमें कंपन अधिक होता है और इनसे अधिक ये अधिक विनाशकारी भी होता है। दोस्तों इस तरंग की खोज अगर मैं बात करूं, अगर हमें इसकी बात करें कि इस तरंगों की, किसकी सर, तृतीयक तरंग की, ठीक है। तो चूंकि मैं तृतीयक तरंग के बारे में आपको बता चुका हूं, ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। दोस्तों इनकी इसकी जो खोज करता, यानी इनके जो खोज करता खोज करता थे वो कौन थे, इनकी खोज किसने की थी, वो की थी एच डी लव ने। कौन की थी, एच डी लव, ठीक है। इनका जो खोज करता है वो एच डी लव जी हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको यही चीज़ें महत्वपूर्ण चीज़ें याद रखनी है, ठीक है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ तो हम अब हम बात करें भूकंप लेखी की, यानी जिनके द्वारा भूकंप की तीव्रता या तरंगों मतलब भूकंप की तीव्रता या तरंग की तीव्रता या तरंगों के प्रकार जिसके द्वारा मापा जाता है उन्हीं की बात उन्हीं की मापने के बारे में बात करूंगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना है, यहाँ पे आपको दिख रहा है दोस्तों सिस्मोग्राफ, आपने पढ़ा होगा, ये क्या है सर, सिस्मोग्राफ, जिसको हम भूकंप लेखी भी कहते हैं या भूकंप मापनी भी कहते हैं। तो क्या कहते हैं, सिस्मोग्राफ। दोस्तों सिस्मोग्राफ जो है इससे तरंग का प्रकार या तरंग की तीव्रता का मापन किया जाता है, किससे, सिस्मोग्राफ से। और यहाँ पे समझिएगा दोस्तों ये जो सिस्मोग्राफ है ना, इसका एक पैमाना होता है। क्या होता है सर, पैमाना होता है। एक मिनट मैं इसको यहाँ पे रेज कर दे रहा हूँ दोस्तों, ये आपका कुछ नहीं है, ठीक है, ये ऐसे ही बाय मिस्टेक यहाँ पे राइट हो चुका है। देखिए तो यहाँ पे क्या रखना है सर कि ये जो आपका पैमाना है, ये इसमें जो सिस्मोग्राफ में जो पैमाना होता है जीरो से नाइन के बीच होता है। क्या होता है, जीरो से नाइन के बीच। दोस्तों सबसे अच्छा, ध्यान समझिएगा, सबसे अच्छा पैमाना इसी को माना जाता है। आपने देखा होगा कि जब भूकंप आता है तो उसकी तीव्रता मापी जाती है और आपको बताया जाता है कि दिल्ली में 7.1 की तीव्रता का भूकंप आया था और जो मतलब नेपाल में इस तरह का भूकंप आया था। तो तीव्रता इसी सिस्मोग्राफ से ही मेजर किया जाता है और इसकी जो मापनी का जो मतलब होता है स्केल, वो जीरो से नौ के बीच होता है।
है ना, जीरो से नौ के बीच होता है। तो ये महत्वपूर्ण है। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक और होता है रिएक्टर स्केल, इससे भी तीव्र तरंग की तीव्रता का मापन किया जाता है। इसमें पैमाना जीरो से ग्यारह के बीच होता है रिएक्टर स्केल का। और बाकी मार्केली स्केल भी है, तो इससे भी दोस्तों मेजर किया जाता है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें है। और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये आपको जो पॉइंट दिख रहा होगा ना, ध्यान समझिएगा। देखिए ये तो पैमाने की बात हो गई कि भूकंप को मापते कैसे हैं, है ना। देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़ आपको याद ही याद रखना है, वो क्या याद रखना है सबसे पहले यहाँ पे समझिए। देखिए होता क्या है सर, ये आपको दिख रहा है ना, ये ये किसका इमेज आपको दिख रहा है, ये मैप जो दिख रहा है, ये इमेज जो दिख रहा है, किस तरह का इमेज दिख रहा है, आपको कुछ समझ में आ रहा है? चलिए नहीं समझ रहा, मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों ये दिख रहा होगा, ये किसी माउंटेन से ज्वालामुखी क्या हो रहा है, ज्वालामुखी, ये मैंने ये आपका क्या है, एक ज्वालामुखी है, क्या है, एक ज्वालामुखी जिससे गर्म लावा निकल रहा है, है ना, मैग्मा निकल रहा है, गर्म लावा निकल रहा है। तो एक ज्वालामुखी प्रक्रिया यहाँ पे आपको दिखाया गया है, इसी को मैं समझाने वाला हूँ कि ज्वालामुखी प्रक्रिया होती कैसे, कैसे क्या ज्वालामुखी का विस्फोट कैसे होता है, ठीक है। देखिए होता क्या है दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि जैसे आप नीचे जाएंगे वैसे वैसे क्या होता है, टेम्परेचर हाई होता है। तो वैसे ही यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे क्या होता है, इसके नीचे नीचे जो है यहाँ पे नीचे जो है यहाँ पे आप जितना नीचे जाएंगे उतना ही टेम्परेचर क्या होता है, हाई होता है। और मैंने बताया हाई होने की वजह से ठोस जो है द्रव में बदलता है, और द्रव से क्या होता है दोस्तों, द्रव से क्या होता है, वो जब द्रव में बदल जाता है तो गर्म पदार्थ वही द्रवित यानी जो ठोस द्रव में बदलता है उसी द्रव को ही, चूंकि गर्म होता है एकदम, तो उसी गर्म द्रव पदार्थ को ही हम क्या नाम देते हैं, मैग्मा नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, यानी जो ये आपको दिख रहा है ये मैग्मा है। क्या है, मैग्मा। आपको दिख रहा है ना कि ठोस जब चीज़ें, जब पृथ्वी के अंदर का जो ठोस चीज़ें क्या होती हैं, गर्मी की वजह से द्रव बदलती हैं, तो उसी गर्म द्रव पदार्थ को ही हम लावा नाम देते हैं, सॉरी मैग्मा नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, मैग्मा। जब ये गर्म पदार्थ, जब ये गर्म पदार्थ धीरे धीरे पृथ्वी के सतह पर आता है, यानी पृथ्वी धीरे धीरे क्या करता है, पृथ्वी के सतह को तोड़ता हुआ ऊपर आता है, ये ऐसे ऊपर आता है, तोड़ता हुआ ऊपर आता है। तो दोस्तों इसे जब ये ऊपर आके बाहर ऐसे निकलता है तो इसे एक नाम दिया जाता है लावा। ये ऊपर आपको दिख रहा है निकल रहा है, इसे नाम दिया जाता है लावा। यानी वही ठोस पदार्थ जब पृथ्वी के अंतर आंतरिक भागों में पिघल कर बह रहे थे, यानी पृथ्वी के आंतरिक भागों में जो आपका गर्म पदार्थ द्रव में था उसको हम क्या नाम देते थे, मैग्मा। और जब यही मैग्मा बाहर निकलता है पृथ्वी की सतह को तोड़ते हुए, यानी पृथ्वी के सतह को तोड़ते हुए जब बाहर निकलता है तो इसको नाम दिया गया, उसका नाम दिया गया लावा, ठीक है। अब देखिए यही लावा क्या करेगा सर, यही लावा जब धीरे धीरे ठंडा होगा, यही लावा जब धीरे धीरे ठंडा होगा यानी इसका शीतलीकरण होगा, जब धीरे धीरे ठंडा होता है तो दोस्तों ये चट्टान में बदल जाता है। क्या बदलता है, चट्टान, जिसे हम चट्टान कहते हैं ना, बड़े बड़े चट्टान में बदल जाते हैं, जिसे हम शैल भी कहते हैं, आग्नेय शैल, कायांतरित शैल, रूपांतरित शैल, आपने पढ़ा होगा, इसको मैं आपको बताऊंगा, ठीक है।
तो ये चीज़ें आपको, अब देखिए क्या होता है सर कि यही देखिए, यही लावा क्या होता है, मैंने बताया ना, ये लावा निकलता है और ये लावा निकलता है तो चट्टानों को विपरीत दिशा में तो विस्थापित भी करता है। ये लावा जब निकलेगा तो चट्टानों को विपरीत दिशा में विस्थापित करेगा। और दोस्तों जहाँ पे ज्वालामुखी की प्रक्रिया होती है वहाँ भूकंप जरूर आता है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें। तो एक पॉइंट इससे ये भी समझ में आया कि क्या समझ में आया सर, इससे एक पॉइंट ये समझ में आया कि ज्वालामुखी प्रक्रिया से विस्थापित क्षेत्र भूकंप प्रभावित क्षेत्र होता है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें याद रख लीजिए। एक भूकंप कैसे आता था वो मैंने आपको बताया कि पृथ्वी की आंतरिक हलचल के कारण। एक भूकंप वाला क्षेत्र आपका जहाँ पे ज्वालामुखी की प्रक्रिया होती है वहाँ पे भी भूकंप आने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ज्वालामुखी प्रक्रिया से क्या होता है, जो सतह होती है वो विस्थापित होती हैं और जिससे वहाँ पे भूकंप आता है। तो ज्वालामुखी प्रक्रिया से विस्थापित क्षेत्र क्या होता है, भूकंप प्रभावित क्षेत्र भी होता है सर। ठीक है, चलिए मैं आपको यहाँ पे ज्वालामुखी के प्रकार भी बता, सक्रियता के आधार पे ज्वालामुखी के प्रकार। तो दोस्तों सक्रियता के आधार पे ज्वालामुखी की अगर मैं बात करूँ तो कुल मिला के तीन प्रकारों में बांटा गया। एक होता है सक्रिय ज्वालामुखी, फिर एक होता है सुसुप्त ज्वालामुखी, एक होता है मृत ज्वालामुखी। सर सक्रिय ज्वालामुखी क्या होता है? सक्रिय ज्वालामुखी यानी जिनसे, सक्रिय का मतलब एक्टिव, यानी जो हमेशा एक्टिव रहे, यानी जिनसे आ, क्या हो रहा है, हमेशा लावा निकल रहा हो, जिनसे हमेशा लावा निकल रहा हो उन्हें तो सक्रिय ज्वालामुखी कहेंगे। सुसुप्त, सुसुप्त मतलब क्या होता है, जो सुस्त बैठ गया हो। सुस्त मतलब कह सकते, देखिए सुस्त मतलब जो ऐसे नहीं कि सुस्त बैठा हो, ऐसे नहीं, जिनसे आज लावा सुस्त, देखिए जिनसे आज लावा नहीं निकल रहा है लेकिन परंतु भविष्य में तो संभावना है। भाई कोई व्यक्ति आलसी है तो हम कैसे कह सकते हैं कि हमेशा आलसी रहेगा? नहीं, आज आलसी है, चलो मान सकते हैं भविष्य में एक्टिव कब हो जाए कोई पता है नहीं। तो भाई जाहिर सी बात है कि आज तो लावा नहीं निकल रहा, आज तो वो शांत है, लेकिन भविष्य में लावा निकल सकता है, ये पूरी संभावना है, है भी नहीं भी है। तो ये होता है सुसुप्त ज्वालामुखी। फिर तो मृत ज्वालामुखी, अब मृत का तो ना कोई संभावना होता है ना कोई मतलब संभावना संभावना की तो बात ही नहीं की जा सकती। तो मृत ज्वालामुखी यानी जिनसे पूरी तरह से लावा निकलने की संभावना ही खत्म हो गई हो, वो होता है मृत ज्वालामुखी। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए अब एक एक करके महत्वपूर्ण चीज़ें क्या हैं दोस्तों, आपको याद रखना है। यहाँ पे कुछ सक्रिय ज्वालामुखी के नाम, कुछ सुसुप्त ज्वालामुखी के नाम और कुछ मृत ज्वालामुखी के नाम आपको याद रखने हैं, जो कि एग्जाम व्यू पॉइंट से आपके बहुत महत्वपूर्ण है। एक सक्रिय ज्वालामुखी दोस्तों आपका कोटोपैक्सी है, मैंने आपको बताया था कोटोपैक्सी जो कि आपका इक्वाडोर में है। कहाँ है सर? इक्वाडोर में। अब देखिए जब ये कोटोपैक्सी आपका इक्वाडोर में है तो कैसे याद रखेंगे? कीट, कोटोपैक्सी से आप पकड़िए कीट, क्या याद रखेंगे? कीट। और कीट क्या होता है? हमेशा सक्रिय होता है। कीट देखो हमेशा चलता रहता है, कीड़ा जो होता है हमेशा चलता रहता है। तो कोटोपैक्सी आपका कहाँ पे? इक्वाडोर में। कहाँ पे सर? इक्वाडोर में, जो कि विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। तो विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी आपका कौन सा हो गया? कोटोपैक्सी। कौन सा हो गया? कोटोपैक्सी। दोस्तों एक है आपका बैरन द्वीप, और बैरन द्वीप आपका भारत में ही है। भारत में आपको पता होगा एक केंद्र शासित प्रदेश जिसका नाम है अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार, तो अंडमान निकोबार में एक द्वीप है जिसका नाम है बैरन द्वीप, जो कि दोस्तों सक्रिय ज्वालामुखी ही है।
तो आपको यही ऊपर वाला दो याद रख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा मैं कुछ और भी बता देता हूँ, एग्जाम में कब आ जाए कोई पता है नहीं। तो एक होता है स्ट्राम्बेली। स्ट्राम्बेली दोस्तों ये ज्वालामुखी जो है इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको समझिए। जब मैंने आपको महाद्वीप के बारे में बता रहा था तो मैंने आपको बताया था कि एक संधि पाई जाती है, जिब्राल्टर संधि। जिब्राल्टर संधि क्या करता है, अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है, अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। तो जब उसी जिब्राल्टर संधि से आप जाएंगे तो दोस्तों उसी भूमध्य सागर में एक ये आपका स्ट्राम्बेली क्या होता है, स्ट्राम्बेली जो मतलब ज्वालामुखी है ये वहीं पे है। तो होता क्या है, स्ट्राम्बेली जब ज्वालामुखी जब दोस्तों इससे लावा निकल रहा होता है तो कई प्रकार की गैसें भी निकलती हैं जो कि काफ़ी लाइट करती हैं, काफ़ी प्रकाश देता है ना, इसीलिए इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। एक दोस्तों आपका माउंट कैमरून, माउंट कैमरून मैंने आपको महाद्वीपों में सारी चीज़ें पढ़ा दी हैं, ये आपका कैमरून देश में है। कहाँ पे है, कैमरून देश में। फिर एक है आपका माउंट इरेबस जो कि अंटार्कटिका में है। अंटार्कटिका में मानव मानव मतलब मानव का रहना बिल्कुल इम्पॉसिबल है, ध्यान समझिएगा। और एक आपका विशुबिया जो कि इटली में है। तो महत्वपूर्ण चीज़ें याद रखिएगा। बैरन द्वीप आपका अंडमान निकोबार, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा कोटोपैक्सी आपको इक्वाडोर में याद रखना है। स्ट्राम्बेली को हम भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। और माउंट कैमरून जो कि कैमरून पर्वत पर है, और यहाँ पे माउंट इरेबस भी है जो कि अंटार्कटिका महाद्वीप है। तो दोस्तों यहाँ पे समझिएगा। और कैमरून किस देश में है, मैंने आपको बताया था कैमरून आपका अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। चलिए एक दोस्तों सुसुप्त ज्वालामुखी में आपका आता है नारकोंडम। सुसुप्त ज्वालामुखी में नारकोंडम आपको ये याद रखना है अंडमान निकोबार में। अंडमान निकोबार कहाँ है, भारत में है। तो देखिए अंडमान निकोबार दो आपको मिल जाएगा, एक तो सुसुप्त ज्वालामुखी है जिसको नारकोंडम कहा गया, और एक आपका सक्रिय ज्वालामुखी है जिसको बैरन द्वीप कहा गया। तो एक बैरन द्वीप और नारकोंडम। तो बैरन द्वीप आपका अंडमान निकोबार में जो कि सक्रिय है, और नारकोंडम जो आपका सुसुप्त है ये भी आपका अंडमान निकोबार में ही है, ठीक है। आगे दोस्तों पारसनाथ, ये आपका मृत ज्वालामुखी में है जो कि भारत में है। तो भारत में अगर आपको कभी पूछे कि मृत ज्वालामुखी कौन सा है तो आपको याद रखना है Parasnath. Ojos del Salado, Ojos del Salado Chile और अर्जेंटीना के सीमा पर है, चिली और अर्जेंटीना के स, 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 मतलब सीमा पर है। इसके अलावा एक और है चिम्बा राजो जो कि इक्वाडोर में है। कहाँ पे, इक्वाडोर। तो तीन मृत ज्वालामुखी के नाम याद रखने हैं आपको, कौन कौन से। एक होता है पारसनाथ जो कि भारत में है, ओजोस डेल सलाडो जो कि चिली और अर्जेंटीना की सीमा पर है, और चिम्बा राजो जो कि इक्वाडोर देश में है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों यही आपका ज्वालामुखी जो कि यहाँ से जितने भी क्वेश्चन आ सकते हैं सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए लाइक, और वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आप वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इसको अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिएगा। यहीं पे समाप्त करते हैं वीडियो को। Thank you for watching, thank you so much.